हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका केडीबी इंडिया पर। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि BSEB की तरफ से मंगलवार को मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी किया गया था, लेकिन इस रिजल्ट के साथ ही साल 2015 में हुई परीक्षा के दौरान की एक तस्वीर भी याद आ गई, जिसने पूरी दुनिया के सामने बिहार बोर्ड की भद पिटवा दी थी। बिहार बोर्ड के वर्ष 2015 की मैट्रिक परीक्षा को इसी तस्वीर के साथ अब याद किया जाता है। हालांकि उसके बाद बोर्ड ने व्यापक बदलाव किया। परीक्षा आयोजन से लेकर रिजल्ट प्रकाशित करने तक अतिरिक्त सावधानी बरती जाती है। मैट्रिक परीक्षा के एक सेंटर की इस तस्वीर ने इतनी बड़ी सुर्खियां बटोरी की भारत ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बिहार बोर्ड की चर्चाएं होने लगी। आपको याद दिला दें कि अंतर्राष्ट्रीय मीडिया सीएनएन ने भी इस तस्वीर को अपने कवर पेज पर स्थान दिया था। बिहार बोर्ड के नकल मुक्त परीक्षा कराने का दावा की पोल खोलने वाली यह तस्वीर बिहार के वैशाली जिला के एक परीक्षा केंद्र की थी। इस तस्वीर में साफ दिख रहा था कि परीक्षार्थियों को उनके परिजन किस तरीके से जान जोखिम में डालकर चीटिंग करा रहे हैं और पर्ची पहुंचा रहे हैं। इसके लिए परिजन परीक्षा केंद्र के ऊंचे भवन की खिड़कियों तक पहुंच गए थे। इस तस्वीर के सामने आने के बाद उस सेंट्रल के तकरीबन 760 परीक्षार्थियों को निलंबन कर दिया गया था। वहीं चीटिंग कराने के आरोप में आठ पुलिसकर्मियों को भी सस्पेंड कर दिया गया था। इस तस्वीर से बौखलाए बोर्ड प्रशासन इतना सख्त हो गया कि अगले एक से दो साल तक परीक्षा से पहले और बाद में हर कदम फूंक फूंक कर रखने जाने लगा। 2015 में हुए इस मैट्रिक की परीक्षा के समय बिहार के शिक्षा मंत्री पी के शाही थे। उन्होंने उस समय इस तस्वीर को देखकर कहा था कि कड़ी कार्रवाई की जाएगी, चीटिंग करने वाले परीक्षार्थियों को बख्शा नहीं जाएगा, बीस हजार का जुर्माना और जेल कराने की बात कही थी। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस तस्वीर को लेकर मीडिया के ऊपर भड़क गए थे। सीएम नीतीश कुमार ने कहा था कि मीडिया में जो तस्वीर सामने आ रही है सिर्फ एक पहलू है, जबकि बिहार में दूसरा पहलू भी है जो सकारात्मक है। उन्होंने उस समय सुपर थर्टी का जिक्र करते हुए बिहार से हर साल दर्जनों की संख्या में आईआईटी करने वाले छात्रों और अन्य परीक्षाओं में सफल होने वालों का प्रमाण दिया था। वर्ष 2017 में गणेश नाम के छात्र ने आर्ट्स में टॉप किया था। उसको हिंदी में 100 में से 80 अंक, संगीत में 100 में से तिरासी, सामाजिक विज्ञान में 100 में से 80 अंक और मनोविज्ञान में 100 में से 50 अंक, एनआर में 50 में से 42 और एमएल में 50 में से 36 अंक प्राप्त किए थे। लेकिन संगीत विषय में टॉप करने वाले गणेश को संगीत का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था, जिसके बाद बोर्ड की फजीहत काफी हुई। वर्ष 2016 में साइंस में टॉप करने वाले गौरव को 500 में से चार सौ पचासी अंक मिले थे, लेकिन जब उनसे साइंस से जुड़े आसान सवाल किए गए तो वे जवाब नहीं दे पाए थे। साइंस टॉपर सौरभ श्रेष्ठ को इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में ही पता नहीं था। यहाँ भी बोर्ड ने साबित करने में नाकामयाब रहा कि उसका टॉपर सही है। साल 2016 में inter arts topper Ruby Kumari अपने विषय तक का नाम ठीक से नहीं बता सकी थी। उन्होंने पॉलिटिक्स साइंस को न केवल प्रोडिगिंग साइंस बताया था, बल्कि कहा था कि इससे खाना बनाना सिखाया जाता है। आपको बता दें कि रिजल्ट में अनियमितता सामने आने के बाद जब बिहार बोर्ड ने कई टॉपर्स का दोबारा टेस्ट किया तो उसमें से रूबी राय, सौरभ श्रेष्ठ और राहुल कुमार फेल हो गए। बोर्ड ने इन तीनों का रिजल्ट रद्द कर दिया। बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट 2018 के नतीजे आने के बाद टॉपर कल्पना कुमारी विवादों में घिर गई थी। साइंस स्ट्रीम में टॉपर करने वाले कल्पना कुमारी की उपस्थिति स्कूल में पचहत्तर प्रतिशत से कम थी। इसके बाद सवाल उठाया गया कि इतनी कम उपस्थिति के बाद उसे परीक्षा देने की अनुमति कैसे मिली। दोस्तों ये जानकारी बस यहाँ तक। ऐसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।